आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न यहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु की लाइमन श्रेणी की प्रथम लाइन की तरंगदैर्ध्य किसी हाइड्रोजन के समान आयन की बामर श्रेणी की द्वितीय लाइन के बराबर है, तब हाइड्रोजन के समान आयन की परमाणु की संख्या क्या होगी ये हमें ज्ञात करनी है। इसका मतलब है कि जैसे कि हमारे पास क्या है कि कुछ कक्षाएँ हैं, हमारे इलेक्ट्रॉन इन कक्षाओं में चक्कर लगा सकते हैं और ये हमारे ऊर्जा स्तर में बना रहा हूँ, तो ये ऊर्जा स्तर है। कक्षाएँ मतलब कि एन बराबर एक, दो, तीन इस प्रकार हो सकती है। तो एन बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन, इस प्रकार हमारी कक्षा है, एन बराबर चार, और ये अनंत तक हो सकती है। अब हमें नहीं पता कि देखो लाइमन श्रेणी की प्रथम लाइन की श्रेणी, तो लाइमन श्रेणी क्या होती है? लाइमन श्रेणी होती है जब हमारा इलेक्ट्रॉन कहीं से भी और प्रथम कक्षा में आता है तो ये लाइमन श्रेणी का निर्माण करती है, ठीक है। तो अनंत से भी आ सकता है, कहीं से भी आ सकता है ये इलेक्ट्रॉन। तो ये इलेक्ट्रॉन जब प्रथम से और अंतिम कक्षा में आता है, प्रथम कक्षा में आता है कहीं से भी, तो ये हमारी लाइमन श्रेणी बनाती है, लाइमन श्रेणी। अब लाइमन श्रेणी की जो प्रथम लाइन है, प्रथम लाइन का मतलब होता है ये वाली लाइन, ये प्रथम लाइन कहलाती है हमारी, ठीक है, प्रथम लाइन। तो इसकी जो तरंगदैर्ध्य है हाइड्रोजन परमाणु की, जो तरंगदैर्ध्य है वो हमें नहीं पता, कोई एक परमाणु है हमारे पास, कोई हाइड्रोजन के समान आयन है, मान लिया कि हमारे पास जेड परमाणु है, ठीक है, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन है जो कि हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन होता है, वैसे ही इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है और बामर श्रेणी की द्वितीय लाइन के बराबर है। तो बामर श्रेणी की द्वितीय लाइन मतलब कि देखो, अगर उस परमाणु की बात करो, उस परमाणु के लिए यहाँ पर अब हाइड्रोजन के लिए बात नहीं कर रहे, ये लाइमन श्रेणी हम हाइड्रोजन के लिए बात कर रहे थे, और उस परमाणु के लिए हम बात करेंगे यहाँ पर बामर श्रेणी के लिए। बामर श्रेणी का मतलब होता है, अगर देखो हाइड्रोजन होता है तब भी हमारे दूसरी कक्षा में आता है, और कोई परमाणु होता है उसकी कक्षा में भी दूसरी कक्षा में जब परमाणु आता है तो हमारी बामर श्रेणी कहलाती है, ठीक है। तो दूसरी कक्षा में एन बराबर दो हमारी अंतिम कक्षा होती है, तो ये हमारी बामर श्रेणी कहलाती है। तो हमें नहीं पता वो परमाणु कौन सा है, लेकिन हमारे पास परमाणु है, वो ज्ञात करना है कि इसकी बामर श्रेणी की द्वितीय लाइन, तो द्वितीय लाइन कौन सी हो सकती है? द्वितीय लाइन तो ये है हमारे पास, तो ये हमारे पास द्वितीय लाइन है। देखो ये प्रथम लाइन होती है, द्वितीय, तृतीय इस प्रकार होती है, तो ये द्वितीय लाइन है हमारे पास, और ये बराबर इसके लिए एन बराबर प्रारंभिक मैं लिख सकता हूँ क्या, एन बराबर प्रारंभिक हमारा हो जाएगा यहाँ पर चार, और एन बराबर अंतिम हमारा हो जाएगा यहाँ पर दो। इसके लिए हम क्या लिखेंगे, एन बराबर प्रारंभिक हमारा हो जाएगा दो, और एन बराबर अंतिम, अंतिम तो हमारा यहाँ पर हो गया एक, पहले अंतिम लिख रहे हैं, और एन बराबर प्रारंभिक एन आई इनिशियल बराबर एक, इस प्रकार हो गया। तो हमें तरंगदैर्ध्य निकालने हैं, तो तरंगदैर्ध्य के लिए सूत्र क्या होता है, एक बटा लैम्डा बराबर आर जेड स्क्वायर, एक बटा एन अंतिम का स्क्वायर माइनस का एक बटा एन प्रारंभिक का स्क्वायर, ये सूत्र होता है हमारे पास। तो ये सूत्र हो गया यहाँ पर। यहाँ पर z बराबर जो है हमारा परमाणु क्रमांक है, और r बराबर क्या होता है, r बराबर होता है रिडबर्ग नियतांक, रिडबर्ग नियतांक।
तो रिडबर्ग नियतांक का यहाँ पर मान क्या हो जाएगा? रिडबर्ग नियतांक का मान हो जाएगा एक बटा, सॉरी, एक पॉइंट ज़ीरो नौ सात गुना दस की घात सात, और ये हो जाएगा प्रति मीटर में। तो हमारे पास सारे मान भी है। अब हमें ज्ञात क्या करना है कि समान आयु, तो जेड परमाणु क्रमांक हमें ज्ञात करना है। तो हमें पता है कि ये जो तरंगदैर्ध्य है वो इसके लिए, इस चीज़ के लिए और हाइड्रोजन परमाणु के लिए जिसका परमाणु क्रमांक जेड बराबर एक है और यहाँ पर जेड बराबर हमें पता नहीं, उन दोनों के लिए बराबर होनी चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, पहला यहाँ पर समीकरण हमारे हाइड्रोजन के लिए लिख देता हूँ, एक बटा लैम्डा वन बराबर हाइड्रोजन के लिए लिख रहा हूँ, और ये बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आर. आर तो हमारा यहाँ पर रिडबर्ग नियतांक ऐसे लिख देता हूँ, जेड स्क्वायर मतलब कि एक का स्क्वायर, एक का स्क्वायर और ये एक का स्क्वायर एक ही होता है, तो एक का स्क्वायर, और अंतिम कक्षा, अंतिम कक्षा एन बराबर एक है तो एक माइनस का प्रारंभिक कक्षा एन एफ, यहाँ पर क्या है, ये हमारी अंतिम कक्षा है दो और प्रारंभिक कक्षा हमारी यहाँ पर दो है, ठीक है। प्रारंभिक कक्षा देखो दूसरी से पहली कक्षा में आ रहे थे, यहाँ पर एक की जगह दो आएगा, ठीक है। तो ये दो का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर चार आ जाएगा, एक बटा, और एक माइनस का एक बटा चार कितना होता है, तीन बटा चार, और ये आर हो गया, तीन बटा चार और आर हो गया, ठीक है। एक बटा लैम्डा वन बराबर हमारा ये आ गया। देखो लैम्डा वन और लैम्डा टू हमारा बराबर है, इसका मतलब कि एक बटा लैम्डा वन और एक बटा लैम्डा टू भी बराबर होना चाहिए। तो एक बटा लैम्डा टू हम किसके लिए लिखेंगे, हीलियम के लिए, इसका मान इसके बराबर होना ही चाहिए। तो ये बराबर हमारा कितना आ जाता है, आर जेड स्क्वायर हमें पता नहीं है, लेकिन इसके लिए हमारी जो कक्षाएं दे रखी है, एक बटा अंतिम कितनी दे रखी है यहाँ पर दो, और प्रारंभिक दे रखी है चार, तो अंतिम हमारी दो का स्क्वायर और प्रारंभिक चार, तो एक बटा चार का स्क्वायर, ये कितना आ जाता है, ये आ जाता है एक बटा दो का स्क्वायर माइनस एक बटा चार कितना हो जाता है, एक तीन बटा सोलह। देखो यहाँ पर सोलह है, यहाँ पर चार है, तो सोलह माइनस का चार कितना हो जाता है, एक बटा चार माइनस का एक बटा सोलह, सोलह लघुत्तम लिया यहाँ पर, और यहाँ पर कितना आ गया, चार माइनस का एक मतलब कि तीन बटा सोलह हो गया, और ये आर हो गया। अब तीन बटा सोलह आर और जेड स्क्वायर यहाँ पर हमारा क्या आ गया, एक बटा लैम्डा दो। अब समीकरण एक और समीकरण दो तो बराबर ही होनी चाहिए, तो दोनों मान बराबर आएंगे तभी हमारे यहाँ पर परमाणु क्रमांक निकालेंगे। अब तो तीन बटा आर बटा चार बराबर तीन बटा सोलह आर जेड स्क्वायर। तो क्या हुआ कि आर से हमारा आर कट गया, तीन आर से तीन आर कट गया, और ये कितना आ गया, ये चार यहाँ पर आ गया, चार इस तरफ गया तो ये चार आ गया और बराबर जेड स्क्वायर। तो जेड बराबर हमारा कितना आया, जेड बराबर आ गया दो। इसका मतलब है कि हीलियम परमाणु की बात कर रहे हैं यहाँ पर, जिसका परमाणु क्रमांक दो है। तो डी विकल्प हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा कि दो परमाणु है उसके लिए यहाँ पर द्वितीय लाइन है वो सही होनी चाहिए, बामर श्रेणी, ठीक है। तो ये दोनों आपस में मिलान करेगी, तो डी विकल्प हमारा सही उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।